गुड मॉनिंग दोस्तों आज मैं अपनी ही चट पे हूँ रेलिंग से देख रहा हूं और आप देख पा रहे हैं कि कितना खूबसूरत नजा रहा है पीछे का ग्रीन ग्रीन आज हम बात करने वाले हैं कुछ अनोखी कुछ बच्पन की याद हैं कुछ सेतूत से जुड़ी ह आज सेतूत के फल भी चेखेंगे बहुत मजायाएगा आपके साथ आप हमारी वीडियो देखते रहें सब्सक्राइब करें कमेंट करें लाइक करें चलो सुरू करते हैं आज का वीडियो यह नजारा जो आप देख पा रहे हैं पके-पके सेतूत यह मेरी बालकनी से ही नज सब्सक्राइब करें में ज्यादा समय नहीं लगा और आप देख पा रहे हैं किने प्यारे सेतूत है और मॉर्निंग में कल हमने खायते आज सोचा कि आज एक वीडियो भी बनाई जाए और आप लोगों को दिखाया जाए वश्पन की आदे तो बहुत जुड़ी है सेतूत से मैं बहुत चोटा था अलब साथ आठ साल करहा हूँगा तो मैं हमारे गाओं में एक सर्मा जी का बाग था उस बाग में बहुत सारे पेड़ थे जिन में एक बहुत बड़ा व्रक्ष था सेतूत का जो की एक विसाल का व फिली कड़ पाथे दोस्त हमारे हमें चुड़ाने कोस्त करते रहते थे कई वार नहीं हमत पड़ी क्योंकी गिरने का डर था और उस जर के साहाथ हमें आगे बढ़ने की वी उम्मीद थे क्योंकि सहतूत कहने जो होते थे कहिन कहिन लाइफ में डर आपको रोकता है लेकिन कुछ उम्मीद हैं होती हैं जो आप पूरा करने के लिए उसे पाने के लिए अक्सर प्रयास करते हैं और दीरे-दीरे कोसिस करते करते दोस्त पीछे से दक्का लगा दे और हम चड़ना सीख गए फाइनली उस फिसाल का पेड़ की जो टहनिया थी उन पर हम इस तरह कोते जैसे कोई बंदर कूता है मलब रक्षबे और धीरे-दीरे हम अच्छे से चड़ना सीख गए दिन में लगवग दो बार चड़ते थे कि मावाब भी डूनते रहते बहुत जाते थे कभी डाट पढ़ते थी पिटाई बढ़ जाते थी क्योंकि पूरे दिन उसी पिटेंगे रहते थे अकसर यह होता है कि बच्पन बहुत प्यारा होता है और हम जब बच्चे थे तो बहुत एंज्वाई करते थे लोग आज भी के पैर के टो रख रख के आगे बढ़ जाते दें कि वही नजारा आज कुछ इस तरह से की प्रिकृति हमें अच्छे फल खाने कर देती है और यह नजारा मेरी बालकनी से तो मुझे और ज्यादा मुलब खुसनवा महसुस कराता है मुझे बहुत अच्छा लगता है और मैं अक्सर जब भी फल आते हैं जिस साल जिसमें फल आते हैं अम इन गर्मियों में जैसे गर्मिया स्टार्ट होती है मार्च में तो मुझे लगए एक डेड़ मैंने काफी अच्छे तरीके से हम अनद लेते हैं फलों का और हमारे बच्चे बहुत पसंद करते हैं कि खासकर मैं कभी कभी चड़ जाता हूं इस पर पेड़ यह मलब दिवाल पर चड़के मलब तोड़ लेता हूं और फूरा फैमिली ही इंजॉय करता है उनसे तो को उमीद है कि हर व्यक्ति एक या दो ब्रक्ष जरूर लगाए जहां भी पॉसिबल हो वहां लगाए और अपने लिए ना और हमें सेडंग इस रहरे लगान काता है इस थी इस लगाए तो हम साथ तोझ शायव। यहण लिए यह करता है हूं लगाए या बापने लिह के लिए और लाइफ में कम से कम 20-25 तो लगाई दो हर साल एक दो एक दो करके पेड लगाते रो और वो किसी ने किसी को तरीके से लाब पहुंचाता रहेगा की प्लांटिंग और मेरी नई वीडियो आते रहेंगे आपको ट्रैवल से रिलेटेड प्लांटेशन से रिलेटेड खेती बाड़ी और क्या ना में बागवानी से रिलेटेड अगर आपको यह अच्छे लगते हैं हमारे वीडियो तो आप सब्सक्राइब लाइक कमेंट से अपने दोस्तों के बबाई, इसलिए त्यून्द ... भर मार है फनों की